नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel exam tricky में, जहां पर दोस्तों हम बात करने वाले हैं D.Ed specialeducation hearing impairment. जो भी स्टूडेंट एच आई से D.Ed specialeducation कर रहे हैं बैच 2022-24, यानी कि जिन्होंने इस साल 2022 में एडमिशन लिया था, इनके Enrollment नंबर अपडेट की। सबसे पहले आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि Enrollment नंबर होता क्या है, आखिरकार ये क्या होता है। तो भैया ये आपका एक प्रकार का रोल नंबर होता है, ठीक है, जो आप अपने एग्ज़ाम में, जो आपकी मार्कशीट में, जहां पर आपको मार्कशीट नंबर डालना होगा या एग्ज़ाम में जहां पर आपको अपना रोल नंबर डालना होगा, तो Enrollment नंबर आपका वही होता है। और फ़र्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर ये Enrollment नंबर आपका हमेशा एक ही रहता है एक बार आने के बाद में, ठीक है। तो जब भी एग्ज़ाम कंडक्ट होता है उसके पहले ये Enrollment नंबर आपका जनरेट किया जाता है। तो जो भी आपका Enrollment नंबर है इसका रजिस्ट्रेशन कुछ कॉलेजों के पास मेल जा चुका है और कुछ कॉलेज अभी भी बाकी हैं जिनके पास मेल नहीं गया है। तो ये मान के चलिए कि जहाँ जहाँ पर मेल जा चुके हैं वो लोग अपना रजिस्ट्रेशन करने लगेंगे बच्चों का। इसमें क्या होता है, बच्चे को कुछ भी नहीं करना होता है, पूरी कॉलेज की जिम्मेदारी होती है कि वो आपको इनरोल्ड करेगा, ठीक है। जो आपका राष्ट्रीय संस्थान है जो आपका पेपर कंडक्ट कराता है, अली यावर जंग जो आपका राष्ट्रीय संस्थान है, ठीक है, Ali Yavar Jung National Institute for the Hearing Handicap जिसका पुराना नाम था, ठीक है। तो ये जो आपका राष्ट्रीय संस्थान है ये आपका पेपर कंडक्ट कराता है, ठीक है, जिसका मुख्यालय बताएंगे तो मुंबई में है। तो इसके द्वारा भैया Enrollment नंबर आप लोगों का शुरू कर दिया गया है। इसके बाद में क्या होता है, Enrollment नंबर जब आ जाता है उसके बाद में आपका एग्जामिनेशन फॉर्म फिल किया जाता है, ठीक है। और Enrollment नंबर आने के बाद वही लगभग एक माह के बाद में आपका एग्जामिनेशन फॉर्म फिल किया जाता है और then उसके एक से दो महीने के बाद में आपका एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाता है। तो जिस हिसाब से आपकी सारी प्रक्रियाएं चल रही हैं, ये मान के चलिए कि जुलाई अगस्त आप लोगों के एग्ज़ाम जो हैं वो हो सकते हैं, ठीक है। जब भी Enrollment नंबर आप लोगों का आ जाएगा तब आपको बता दिया जाएगा, क्योंकि जब भी इशू होना स्टार्ट हो जाते हैं तो लगभग सभी कॉलेजेस के आने लगते हैं, तो वो भी आपको बता दिया जाएगा। आपको उसमें कुछ नहीं करना है, आपको क्या करना है, आपको केवल पढ़ाई करनी है, आपको अपना कोर्स कंप्लीट करना है, अपनी पढ़ाई करनी है। आपका जो प्रैक्टिकल वर्क है वो आपको अपने कॉलेज से पूछना है। और क्योंकि अब तो हियरिंग इम्पेयरमेंट का जो प्रैक्टिकल एरिया है वो काफ़ी ब्रॉड हो गया है, काफ़ी बढ़ गया है। पहले फ़र्स्ट ईयर में केवल दो ही प्रैक्टिकल होते थे, अब फ़र्स्ट ईयर में आपको प्रैक्टिकल ज़्यादा देखने को मिलते हैं। तो अच्छे से फाइल बनाइएगा, अच्छे से तैयारी कीजिएगा, बने रहिएगा आपके अपने चैनल Exam Tricky पर, और जो भी आगे की जानकारियाँ होती रहेंगी मैं आपको बताता रहूँगा। आईडीडी का भी Enrollment नंबर चल रहा है और एचआई का भी ये मान के चलिए कि इसकी भी शुरुआत हो ही चुकी है। धीरे-धीरे आगे जैसे ही वीआई का आता है या और किसी का भी आता है तो आपको बताया जाएगा। बने रहिएगा आपके अपने चैनल Exam Tricky पर। धन्यवाद दोस्तों।